दोस्तों आपके मन में कई बार ये सवाल आया होगा कि लॉयर, एड़ोकेट और बैरिष्टर में आखिर क्या अंतर होता है? सीनियर एड़ोकेट, एड़ोकेट जनरल, सॉलिसेटर जनरल और एटॉर्णी जनरल ये टर्म्स भी आपने बहुत बार सुने होंगे महत्मा गांधी बैरिष्टर थे या एड़ोकेट दोस्तों आज किस वीडियो में कॉमली इस तरह की यूज किये जाने वाले टर्म्स को आप समझेंगे इन्हें कब और किसके लिए यूज करना है ये भी आप जानेंगे तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम दो टर्म्स लायर और बैरिष्टर को समझ लेते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं लायर की जिसे वकील कहते हैं तो basically lawyer या वकील वो इनसान होते हैं जिसने law की पढ़ाई की हो जो law graduate हो अब चाहे उसने 3 साल का L.L.B. का course किया हो या फिर 5 साल का B.L.B. का course किया हो वो lawyer होता है लेकिन advocate नहीं होता है इसे आप आगे समझेंगे तो आप कह सकते हैं कि जिसके पास law की डिगरी है जिसने law की पढ़ाई की है वो lawyer या वकील होते हैं लेकिन सिर्फ एक lawyer बनकर आप किसी भी client को court में represent नहीं कर सकते हैं या आप किसी का case नहीं लड़ सकते हैं क्यों ये भी आप आगे थोड़ी देर में समझ जाएंगे दूसरा टर्म है barrister आपको बता दें कि अगर आपने इंडिया में law की डिगरी पराप्त की है तो आप बनते हैं lawyer वहीं अगर आपने इंग्लेंड में या फिर साउथ अपरिका में लग की पढ़ाई करके डिगरी पराप्त की है तो आप बनते हैं barrister सिर्फ term different है बाकी दोनो करवा लेता है तब उसे advocate यानि की अधिवक्ता कहते हैं तो मालेजिये आपने law की degree complete कर ली है अब आप BCI यानि की Bar Council of India में खुद को enroll करने के लिए BCI का exam देंगे जिसे पास करने के बाद आप वहां खुद को enroll कर सकेंगे इसके बाद आपको BCI से court में practice करने का license मिल जाएगा और आप lawyer से promote हो करके बन जाएंगे advocate मतलब अधिवक्ता तो अब आप ये समझ सकते हैं कि यदि कोई विक्ती अपने आपको advocate या फिर अधिवक्ता बताता है तो इसका मतलब होता है कि उसके पास अधालत में practice करने का license है और वह client को court मे represent कर सकता है और उनके cases लड़ सकता है तो दोस्तो बेसिकली यही difference होता है advocate और lawyer में जो lawyer होते हैं उनके पास सिर्फ और सिर्फ law kit degree होती है या फिर barrister होते हैं उनके पास भी law kit degree होती है लेकिन वो court में cases नहीं लड़ सकते हैं या फिर client को court में represent नहीं कर सकते हैं वही जो advocate या फिर अधिवक्ता होते हैं, वो बार कांसल में enrolled होते हैं, और उनके पास court में practice करने का license होता है, वो client को court में represent कर सकते हैं और उनके cases लड़ सकते हैं, अभ advocate के भीतीन term होते हैं, advocate, senior advocate, advocate on record यानि ओओर, advocate आप जानते हैं की वो होते हैं, जो client को court में represent कर सकते हैं और उनके cases लड़ सकते हैं अब ये senior advocate क्या होते हैं तो senior advocate की माननेता high court या supreme court उन advocates को देते हैं जिनके पास अच्छा खासा experience यानि की अनुभो होता है और कानून की अच्छी जानकारी हो मतलब ऐसे advocates जिनके पास 10 वर्ष से ज़्यादा का practice का experience हो और तमाम सारे cases में appear हुए हो और कितने फैसले उनके favor में आए या फिर नहीं आए है उनका कैसा record है इसके आधार पर ये decide किया जाता है जब कोई senior advocate हो जाता है तो उनका gown, उनका coat ये सब different हो जाता है और उनकी face भी काफे ज़्यादा बढ़ जाती है basically senior advocate का दर्जा उनका year of experience और knowledge देखकर की दिया जाता है इसके बाद आता है एडूोकेट on record यानि AOR ये बाद सायद आपको नहीं पता होगी कि Supreme Court जिसे Apex Court, उच्चितम नयाले या सरोच नयाले भी कहा जाता है इसमें सिर्फ और सिर्फ AOR ही case को file कर सकते हैं generally हर court के अपने कुछ rules, functions और procedure होते हैं ठेक उसी तरह Supreme Court के भी अपने कुछ अलक rules है तो अगर Supreme Court में कोई भी advocate case file करने चलाएगा तो Supreme Court का time fast होगा इसलिए जो AOR यानि कि advocate on record में registered होते हैं सिर्फ और सिर्फ वही advocate Supreme Court में case file कर सकते हैं अब एक बात आप और समझ लीजिए कि case draft तो चाहे कोई भी कर सकता है या तक कि बहस भी कोई भी कर सकता है सिर्फ case filing के लिए restriction दे गई है कि case file सिर्फ और सिर्फ AOR ही करेगा क्योंकि उनको इन सब चीजों की knowledge होती है कि Supreme Court कैसे काम करता है Supreme Court के role से क्या होते हैं AOR बनने के लिए आपको Supreme Court की AOR की परिच्छा पास करनी पड़ती है इसके बाद हम बात करते हैं Advocate General की जिसे महादिवक्ता कहते हैं प्रतेक स्टेट के गवर्णर यानि की राजजपाल अपने स्टेट के लिए एक Advocate General को Appoint करते हैं Advocate General यानि की महादिवक्ता का काम ये होता है कि अगर स्टेट Government को अदालत में Represent करना होता है तो ये काम Advocate General करते हैं यानि कि ये अदालत में सरकार का पच्छ रखते हैं तो राज्य सरकार के सारे cases को court में represent करते हैं advocate general इसके साथ ही अगर state government को कोई legal advice चाहिए होते हैं तो वो भी advocate general ही देते हैं advocate general को state का first law officer कहा जाता है इसके बाद हम बात करते हैं attorney general की attorney general को Hindi में महानयवादी कहा जाता है जिस तरह से advocate general किसी भी legal matter के लिए court में state government को represent करते हैं ठीक उसी तरह से attorney general central government के cases को लड़ते हैं या court में केंदर सरकार का पच्छ रखते हैं attorney general को देश का first law officer कहा जाता है इस central government के किसी भी legal matter में सलाह देते हैं यानि की advice देते हैं attorney general के बाद second number पर होते हैं solicitor general solicitor general को देश का second law officer कहा जाता है ये केंदर सरकार के किसी भी legal matter में attorney general की help करते हैं तो attorney general को country का first law officer कहा जाता है और solicitor general को country का second law officer कहा जाता है दोस्तों दो ठर्म आप और सुनते हैं एक public prosecutor और दूसरा government pleader हमारे देश में किसी भी विक्ति या विक्तियों की सुमूह द्वारा कियेगे अपरादी क्रत्य को पूरे समाज के खिलाब किया गया अपराद माना जाता है इस लिहाज से अपरादी द्वारा कियेगे किसी भी अपराद के लिए सजा तैकरने की जिम्मेवारी नकेवल अपराध का सिकार हुए, यानि की पीडित वक्तिकी होती है, बलकि अपराधी को सजा देनी का दायूत तो पूरे समाज और सरकार पर होता है। क्योंकि किसी भी वक्ति द्वारा किया अपराध पूरे समाज को प्रभावित करता है। अगर एक Edvokate जो सरकार की तरफ से पीडेत का पच्छ लेता है यानी विक्टिम की तरफ से ficouट में प्रस्तोत होता है इसे ही Public Prosecutor यानी लोग implication कहा जाता है Public Prosecutor अपराधिक मामलो जिने फोज़दारी के मामले या English में criminal cases कहते हैं ऐसे केसे में पीडित पच्छो को रिप्रेजेंट करने या उन्हें न्याय दिनाने के लिए सरकार दोरा एपॉइंट की जाते हैं। पबिऩ परोसीक्यूटर से अपेच्छा की जाती है कि वन निस्पच चरूप से कारे करें और मामलों में से संबंदित सभी तथ्यों, दस्तावेजों और साच्छों को अधालत के सामने प्रस्तुत करें ताकि अधालत न्याय कर सकें। तो public prosecutor वो होते हैं जो अपराधिक मामलों में यानि की criminal cases में पीडित को नियाय दिलाने के लिए सरकार की तरफ से appoint की जाते हैं जो वकिल civil cases यानि की दीवानी मामलों में पीडित को नियाय दिलाने के लिए सरकार की तरफ से नियुक्ति की जाते हैं वो कहलाते हैं government pleader तो अपराधिक मामलों में पीडित को निया दिलाने के लिए सरकार की तरफ से अपॉइंट कीएं गय वकील public prosecutor कहें जाते हैं और civil cases में पीडित को निया दिलाने के लिए सरकार की तरफ से नियुक्त कीएं गय वकील को government pleader कहते हैं दोस्तों अब मैं आसा करता हूँ कि आपको यह जानकरी पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजे और ऐसी ही नौलिजवल वीडियोस पाने के लिए चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजे थैंक्स पॉर वाचिंग